Hello dear students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं संचिता जैन आपके असिस्टेंट एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास 9th स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में Geography का चैप्टर नंबर 5 जिसका नाम है प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी। और आज का हमारा टॉपिक है प्राकृतिक वनस्पति का अगला प्रकार कंटीले वन तथा झाडियाँ। इसके पहले इस चैप्टर के तीन टॉपिक के तीन वीडियोस मैंने आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में पहुंचा दिए हैं, जिनमें चैप्टर का इंट्रोडक्शन पार्ट, भारत की प्राकृतिक वनस्पति, भारत की प्राकृतिक वनस्पति के दो प्रकार के दो सेपरेट वीडियोस, उष्णकटिबंधीय वर्षावन यानी कि सदाबहार वन और उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, इतनी जानकारी मैं आप तक पहुंचा चुकी हूं। ऑलराइट, अगर अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो भाई साहब आपसे रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जाइए और दोनों वीडियोस देख लीजिए, तीनों वीडियोस देख लीजिए, दो प्रकारों सहित तीसरा वीडियो भी आप देख लीजिए। तो आज का हमारा टॉपिक है कंटीले वन तथा झाडियाँ, जो है तीसरा टॉपिक। तो आज के सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ MP board, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कवर कराया जाता है। सारे कोर्सेज आपको एनसीईआरटी से ही पढ़ाए जाते हैं। काफी सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेज आपको एक ही जगह, एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। अगर आपको ई बुक्स और ई नोट्स की भी जरूरत है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है, जल्दी से जाइए, क्लिक कीजिए, सारी चीजें सारी जानकारी के साथ आपको मिल जाएंगी। चलिए तो शुरू करते हैं आज का एक बेहतरीन, इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। ऑलराइट, सभी रेडी? शुरू करें, आ जाइए जल्दी से। तो प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी में कंटीले वन तथा झाड़ियों के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो देखें, अभी तक हमने दो प्रकार पढ़े हैं प्राकृतिक वनस्पति के, जिसमें से पहला है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, दूसरा है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, जो भारत के अलग-अलग भौतिक प्रदेशों में पाई जाती है। वहां की जलवायु के आधार पर, वहां की वर्षा की मात्रा के आधार पर, वहां के टेम्परेचर के आधार पर। ठीक इसी तरीके से जो तीसरा प्रकार है उष्णकटिबंधीय कंटीले वन, तीसरा प्रकार देखें आप, उष्णकटिबंधीय कंटीले वन।
क्लियर? अब ये कहाँ पाए जाते हैं, कितने सेंटीमीटर बारिश की आवश्यकता होती है, ये सारी बात आज के सेशन में हम करने वाले हैं। तो देखो भाई, भारत का मानचित्र देखो, भौतिक प्रदेश नजर आ रहे हैं भाई, पर्वत है, उत्तरी पर, उत्तर का हिमालय पर्वत है, फिर पर्वतीय क्षेत्र के नीचे उत्तर का विशाल मैदान आपको दिखाई दे रहा है, फिर है भैया राजस्थान का भाग, मरुस्थलीय भाग, फिर है आपका पेनिनसुला प्लेट्यू, प्रायद्वीपीय पठार, फिर है आपका क्या तटीय प्रदेश, और उसके बाद क्या है दो द्वीप समूह, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ये चर्चा हो गई, ये चर्चा बार बार हो चुकी है। अब आपको भारत के भौतिक प्रदेशों में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब इन्हीं भारत के किस भौतिक प्रदेश में या किन भौतिक प्रदेशों में कंटीले वन तथा झाड़ियां पाए जाती हैं, देखें। चलिए, तो ये क्षेत्र देखो भाई, कलर देखो भाई, कौन सा कलर है, कौन सा कलर है, ऑफ वाइट कलर है। ये वाला क्षेत्र देखें जो रेड कलर से मैं कवर कर रही हूं, ये वाला क्षेत्र आप देखें, ठीक। तो जिन क्षेत्रों में 70 सेंटीमीटर से कम बारिश होती है, कितनी, 70 सेंटीमीटर से कम बारिश, कंटीले वन और झाड़ियां हैं भाई, कहां उगेंगी, जहां पानी कम होगा, ठीक है। तो जहां 70 सेंटीमीटर से कम बारिश होती है वहां कंटीले वन तथा झाड़ियां पाई जाती हैं। और इस प्रकार की वनस्पति भारत देश में कहां पाई जाती है, क्योंकि हम चर्चा कर रहे हैं भारत में पाई जाने वाली प्राकृतिक वनस्पति की, जिसमें आज हम कंटीले वन और झाड़ियों की चर्चा करेंगे। तो किस क्षेत्र में पाई जाती है इस प्रकार की वनस्पति? इस प्रकार की वनस्पति देश के उत्तर पश्चिम भाग में पाई जाती है। कहाँ? उत्तर पश्चिम भाग में पाई जाती है, जिनमें गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश तथा हरियाणा के कुछ क्षेत्र शामिल हैं। तो भैया गुजरात और राजस्थान का क्षेत्र तो स्पष्ट हमें दिखाई दे रहा है ना, ठीक है। गुजरात राजस्थान का क्षेत्र हमें स्पष्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा भाग छत्तीसगढ़ का आ जाएगा, उसके बाद उत्तर प्रदेश का थोड़ा सा क्षेत्र आएगा, यहाँ पर मध्य प्रदेश का थोड़ा सा क्षेत्र लग जाएगा और यहाँ से आपको हरियाणा भी मिल जाएगा। क्लियर है कहानी? तो गुजरात, ठीक है, ये हो गया राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, थोड़ा सा भाग मध्य प्रदेश का यहां से आपको मिल जाएगा, ठीक है, यहां से थोड़ा सा भाग आपको मध्य प्रदेश का भी मिल जाएगा और उसके बाद हरियाणा के कुछ क्षेत्र इसमें शामिल हैं, जहां पर किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है, कंटीले वन तथा झाड़ियां पाई जाती हैं, ठीक है। अब कौन से वृक्ष पाए जाते हैं, आखिर कौन से वन है जो कटीले होते हैं, जिनमें झाड़ियां ज्यादा होती हैं? तो भैया नागफनी सुना है ना आपने, कैक्टस, ठीक है, उसको पानी की आवश्यकता नहीं होती, वो रेतीले मैदानों में भी उगाती है, ठीक है, वो कटीली होती है, कांटे लगे होते हैं। तो अकाशिया, खजूर, नागफनी यहाँ की प्रमुख पादप प्रजातियां हैं, ठीक है, ये अलग अलग हैं। अकाशिया, खजूर, नागफनी यहाँ की प्रमुख पादप प्रजातियां हैं। जी हाँ, और इन वनों के वृक्ष बिखरे हुए होते हैं। भाई खजूर आपने सुना है ना कि जब आप खजूर खरीदने जाते हो तो लोग कहते हैं, दुकानदार कहते हैं ये अफगानी खजूर हैं, ये अरब कंट्रीज के खजूर हैं। तो वो क्षेत्र कैसा है? अफगान का क्षेत्र, अरब कंट्रीज कैसा क्षेत्र है? कैसा क्षेत्र है? पानी गिरता है वहां पे, पानी की वहां पर घोर कमी पाई जाती है, वहां पर तेल ही तेल पाया जाता है और रेत ही रेत पाई जाती है, तो इसलिए तो खजूर वहां पर ज्यादा पैदा होते हैं। और राजस्थान का क्षेत्र, गुजरात का क्षेत्र भी कुछ ऐसा ही है, मरुस्थलीय भाग ही है, ठीक है। तो अकाशिया, खजूर, नागफनी यहाँ की प्रमुख पादप प्रजातियां हैं जो कटीले वन और झाड़ियों में शामिल होती हैं। इन वनों के वृक्ष बिखरे हुए होते हैं और इनकी लम जड़ें जो है बहुत लंबी होती हैं। अब लंबी क्यों होती हैं भाई? वृक्ष कोई भी हो, कोई भी हो, पानी की जरूरत सबको है, पानी की तलाश सबको है। जिसमें जीवन है, वृक्ष में भी जीवन है, तब तो वृक्ष बढ़ता है, तब तो उसकी जड़ें भी फैलती हैं। आप इतना सा पौधा लगाते हो, ठीक है, इतने छोटे छोटे बीज आप मिट्टी में रोपते हो और उनसे इतना बड़ा वट वृक्ष खड़ा हो जाता है, इतनी ज्यादा फसल उगाती है हर एक प्रकार की। तो बढ़ रहे हैं यानी कि उनमें भी जीवन है, वो भी सजीव हैं, ठीक है, उनमें भी जान होती है। क्लियर हो रही है? तो इनकी जड़ें लंबी होती हैं, ये बात हमें बताई गई है। तो इनकी जड़ें लंबी क्यों होती हैं? क्योंकि वो पानी की तलाश में नीचे जमीन में फैलती जाती हैं, फैलती जाती हैं, फैलती जाती हैं। लेकिन रेगिस्तान में तो उन्हें पानी नहीं ही मिलता है, ठीक है। तो इनकी जड़ें लंबी और जल की तलाश में फैली हुई होती हैं। क्लियर कहानी? कटीले वन तथा झाड़ियां 70 सेंटीमीटर से कम बारिश उत्तर पश्चिमी भाग में पाई जाती है। ये है भैया उत्तर, ये क्या है पश्चिम, और ये कौन सा भाग है? उत्तर पश्चिमी भाग है, ठीक है। ये कौन सा भाग है? उत्तर पश्चिमी भाग है, जिनमें गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा के कुछ भाग शामिल होते हैं। इनकी प्रमुख पादप प्रजातियों की चर्चा करें, अकाशिया, खजूर, नागफनी, ये सारी चीजें इसमें पाई जाती हैं, बिखरे हुए होते हैं, जड़ें लंबी होती हैं और पानी की तलाश में ये फैली हुई होती हैं, ठीक है। पत्तियों का आकार काफी छोटा। खजूर का पेड़ आपने देखा होगा, ये देखो भैया, ये है, ये देखो, ये नागफनी है, ठीक, ये लंबे लंबे वृक्ष हैं, पत्तियां देखो बहुत बारीक हैं, बहुत छोटी छोटी पत्तियां हैं।
बहुत छोटी छोटी पत्तियां जो इसकी पाई जाती हैं। ये भैया वृक्ष है, ठीक है, जड़ें इनकी काफी गहराई तक फैली हुई होती हैं और इसकी जो पत्तियां होती हैं बहुत बारीक होती हैं, बहुत छोटी छोटी पत्तियां इसमें पाई जाती हैं, कुछ इस तरीके की, इतनी छोटी छोटी, इतनी छोटी छोटी पत्तियां इसमें पाई जाती हैं, बहुत छोटी छोटी। क्लियर है कहानी? तो अब भूलेंगे तो नहीं आप सभी, ठीक। चलिए, कुछ इस तरीके के वृक्ष जो हैं पाए जाते हैं। किस क्षेत्र में? मरुस्थलीय क्षेत्र में, सूखे क्षेत्र में, जहां पानी की कमी होती है। लेकिन हम ये नहीं कह सकते जहां पानी की कमी होती है वहां वृक्ष ही नहीं पाए जाते, पाए जाते हैं, वहां पर अलग प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो वनस्पति को इसलिए तो अलग अलग प्रकारों में बांटा गया क्योंकि अलग अलग क्षेत्र की जलवायु दशाएं जो हैं अलग अलग है, मौसम अलग अलग होता है, पानी कहीं कम गिरता है, कहीं ज्यादा गिरता है, कहीं टेम्परेचर कम रहता है, कहीं ज्यादा गिरता है। तो वृक्ष हर जगह पाए जाते हैं, लेकिन अलग अलग प्रकार के। जो वृक्ष जिस जलवायु के लिए अनुकूल होते हैं वहां वो वृक्ष पाए जाते हैं। अब हम यहाँ पर वन्य प्राणियों की चर्चा करें कि किस प्रकार के वन्य प्राणी पाए जाते हैं, तो इन जंगलों में चूहे, खरगोश, लोमड़ी, भेड़िए, शेर, सिंह, जंगली गधा, घोड़े और ऊंट पाए जाते हैं। क्लियर? तो ये बात हो गई अपनी किसकी, उष्ण कटी सॉरी कंटीले वन तथा झाड़ियों की। तो तीन प्रकार के वनस्पति, प्राकृतिक वनस्पति की हम चर्चा कर चुके हैं। भारत में पाई जाने वाली उष्णकटिबंधीय वर्षा वन जिसे सदाबहार वन कहते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन जिसको दो भागों में बांटा गया है, आर्द्र पर्णपाती और शुष्क पर्णपाती। तीसरा क्या है, कंटीले वन तथा झाड़ियां, जिसकी चर्चा अभी हमने इस वीडियो में करी है। अब आएगा अगले वीडियो में अगला प्रकार, ठीक है। अगले वन कौन से होंगे, पर्वतीय वनों के। तो जल्दी से आप नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही आपको नेक्स्ट वीडियो अपलोड किया जाएगा आप तक तुरंत वो पहुंच जाएगा, नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी चीजें सारी जानकारी के साथ प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड यानी कि पांच स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है। सारे कोर्सेज ऑर्गेनाइज्ड वे में एनसीईआरटी से ही कवर कराए जाते हैं। काफी सारे स्पेशल कोर्सेज भी हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेज आपको एक ही जगह, एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं।
और मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.